नमस्कार दोस्तों, Technical classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में brayton cycle के बारे में जानेंगे। जैसा कि बहुत सारे बच्चे ने मैसेज करके बोल रहे थे कि सर brayton cycle में regeneration, reheating, intercooling क्या होता है, उसके बारे में थोड़ा बता दीजिएगा। तो उसी पर मैं आज इस वीडियो को लेकर आया हूँ। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से अनुरोध है कि अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आप लोग से हमेशा ये अनुरोध कर रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चे इसका शेयर नहीं कर रहे हैं, सिर्फ कृपया शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, brayton cycle को हम लोग जूल साइकिल भी बोलते हैं। पहले आप समझिए कि brayton cycle को क्या है। brayton cycle को हम लोग, इसको हम जूल साइकिल के नाम से भी जानते हैं। ये आपका जूल साइकिल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। बेसिकली इसका यूज कहाँ होता है, तो brayton cycle का जो यूज होता है वो gas turbine में होता है। gas turbine में नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें जो टरबाइन जो होगा, इसमें जो फ्लू में, इसमें जो मीडियम जो होगा वो गैस होगा। जैसे स्टीम टरबाइन की बात करें तो स्टीम टरबाइन में हम लोग स्टीम को मीडियम मानते हैं। स्टीम ही जो है वो टेम्परेचर को एक्सचेंज करने का मीडियम है, ठीक है। तो स्टीम टरबाइन जो होता है बेसिकली रैंकिन साइकिल पे बैक वर्क करता है। किस पे वर्क करता है स्टीम टरबाइन? रैंकिन साइकिल पे वर्क करता है। लेकिन जब बात करते हैं gas turbine को तो इसको brayton cycle पे वर्क करता है। अब इसमें आप जानेंगे कि कौन कौन सा प्रोसेस होता है। तो इसमें देखिए दो चीज़ है इसमें। इसमें जो होता है कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन होता है, constant pressure heat addition and constant pressure, constant pressure heat rejection, ठीक है। ये जो दो प्रोसेस हुआ, साथ में दो प्रोसेस और क्या होता है, अब इसी देखो इसमें क्या होता है कि प्रेशर सिर्फ है ना, तो इसको हम लोग प्रेशर साइकिल के भी नाम से जानते हैं, ऐसा समझ गए। तो यहाँ पे आपको, हाँ, यहाँ पे आपको एक और जो होगा कंप्रेसर, जब कंप्रेसर की बात करेंगे तो उसमें होगा इसेंट्रोपिक कंप्रेशन, इसेंट्रोपिक कंप्रेशन, और gas turbine में जो एक्सपेंशन जो होगा वो इसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होगा। I think इतना सबको पता होगा। मुझे पता है कि आप लोग का दिक्कत reheating regeneration में हो रहा है, फिर भी मैं ये क्यों बता रहा हूँ, मैं इसका रीजन आगे बताऊंगा क्यों बता रहा हूँ। ये सारे चीज़ आपको दिमाग में रखना है कि ये brayton cycle में ये होता है। अब आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे देखिएगा कि आपको brayton cycle है, ठीक है। ये मेरा हो गया कंप्रेसर, ये मेरा हो गया कंप्रेसर, ठीक है।
और ये जो हो गया मेरा कंबस्टर, जहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, हीट को ऐड करते हैं। ये मेरा क्या हो गया, टरबाइन, और ये जो मेरा हो गया हीट एक्सचेंजर हो गया। ये मेरा क्या हो गया, हीट एक्सचेंजर। देखिए क्या है, यहाँ पे क्या हो रहा है कि यहाँ पे हम लोग एक एयर के थ्रू में एयर यहीं इंटर कर रहा है, ठीक है। जब यहाँ पे ये इंटर करेगा तो ये जो कंप्रेसर होगा इसको कंप्रेस करेगा, स्टेज वाइज दिया हुआ है। जब कंप्रेस होगा तो आप देखिए मैंने बोला क्या, कंप्रेशन यहाँ जो रहा है इसेंट्रोपिक होता है। क्या होता है, इसेंट्रोपिक। इसेंट्रोपिक मतलब क्या, एस जो है कांस्टेंट है। अब यहाँ पे क्या होगा कि जब किसी गैस को कंप्रेस करेंगे तो गैस को कंप्रेस करने के बाद वो क्या होगा, उसका वॉल्यूम जो होगा डिक्रीज करेगा, समझ रहे हैं, वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज करेगा। टेम्परेचर जो होगा वो क्या होगा, बढ़ेगा, और प्रेशर जो होगा क्या होगा, बढ़ेगा। इतना तो समझ में आ रहा होगा, क्योंकि किसी गैस को आप कंप्रेस कर रहे हैं तो उसका मॉलिक्यूल एक साथ आ रहा है ना, तो क्या हो रहा है, वॉल्यूम घट रहा है, टेम्परेचर ऑब्वियस है कि जब उसको जब किसी मॉलिक्यूल को टकराएगा तो उससे एनर्जी होगा रिलीज, तो वो उससे टेम्परेचर बढ़ रहा है और प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर प्रेशर वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर बात करें यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये आपका टी एस डायग्राम है। अगर पीवी बाई पीवी डायग्राम बनाते, पीवी डायग्राम इसको हम बनाते तो यहाँ पे आपको वन से टू में क्या होता कि वॉल्यूम डिक्रीज कर रहा है, वन यहाँ पे टू यहाँ पे, वॉल्यूम क्या है, यहाँ पे वॉल्यूम वी वन था, लेकिन अब यहाँ पे वॉल्यूम क्या हो गया, घट करके वी टू हो गया, ये डिक्रीज हो गया, ठीक है। प्रेशर लेकिन तो बढ़ गया, यहाँ पे प्रेशर पी वन था और यहाँ पे प्रेशर क्या हो गया, पी टू हो गया। अब कह रहा है कि यहाँ पे कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन, यहाँ पे हम लोग क्या किए, जो कंप्रेस्ड एयर जो आया यहाँ पे फ्यूल को, फ्यूल को मिला करके हम पे यहाँ हीट करवाए। अब जब ये हीट करेगा तो यहाँ पे जैसे आपको बॉयलर में क्या होता था, बॉयलर में फ्लू गैस निकलता था, वही फ्लू गैस आपको यहाँ से निकलेगा। तो यहाँ पे जो आपको हीट एडिशन हो रहा है वो कांस्टेंट प्रेशर पे हो रहा है, मतलब ये प्रेशर कांस्टेंट है। तो यहाँ से मान लिया जाए कि आपको टू टू थ्री पॉइंट पे गया, जैसे ये आपको थ्री पॉइंट पे गया। अब यहाँ से जो फ्लू गैस निकलेगा वो जाएगा कहाँ, टरबाइन में जाएगा। तो टरबाइन में क्या हो जाएगा, इसेंट्रोपिक एक्स-, इसेंट्रोपिक एक्सपेंशन होगा। ये हो गया थ्री टू फोर, अब यहाँ फोर हो गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हीट एक्सचेंज में हीट को निकाल लेंगे, ये हो जाएगा कूलिंग। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे हीट ऐड हो रहा है, क्यू वन हीट ऐड हो रहा है और क्यू टू हीट रिजेक्ट हो रहा है। यहाँ से भी देख सकते हैं टी एस डायग्राम में क्या होगा, इसेंट्रोपिक है, तो यहाँ पर देखिए एंट्रोपिक कांस्टेंट है, एंट्रोपिक कांस्टेंट है, लेकिन टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ेगा। फिर यहाँ पे क्या हो गया, प्रेशर कांस्टेंट है, और यहाँ पे फिर क्या होगा, इसेंट्रोपिक एक्सपेंशन है, फिर ये हुआ क्यू इनपुट क्यू आउटपुट। इतना तो बेसिक हुआ है, सबको पता होगा। अब बात आती है कि इसकी एफिशिएंसी, हम लोग इसमें क्या क्या चर्चा करेंगे कि regeneration, reheating और इंटरकूलिंग से brayton cycle के वर्क।
आउटपुट एंड इफिशियंसी पे क्या फर्क पड़ता है, इफिशियंसी पे फर्क क्या पड़ता है, ठीक है, इफिशियंसी पे क्या फर्क पड़ता है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे हम लोग जूम करते हैं कि जो गैस जा रहा है ना, गैस का फेज चेंज नहीं कर रहा है, फेज विल नॉट चेंज, ठीक है, तभी हम कैलकुलेशन सही से कर पाएंगे। दूसरी बात क्या है, आपको क्या लगता है कि जो ये जो कंप्रेसर में इसेंट्रोपिक प्रोसेस होता होगा? नहीं, हम लोग आइडियल मानते हैं। क्यों मानते हैं? ताकि कैलकुलेशन इजी हो। आपको पता होगा कोई भी मेटल में अगर हीट का फ्लो होता है तो उसमें उसमें जो है एंट्रोपी जनरेशन होता है। जहां पे एंट्रोपी जनरेट होगा, जहां पे एंट्रोपी जनरेशन होगा वो इरिवर्सिबल प्रोसेस हो जाएगा, जनरेशन होगा वो इरिवर्सिबल प्रोसेस होगा। लेकिन हम लोग यहाँ पे जूम करते हैं, समझ गए। अब यहाँ पे क्या हम लोग करेंगे, कंप्रेसर को ऐड किए। अब यहाँ पे जब हम निकालेंगे तो आपको पता है कि इस केस में ये क्या है, क्लोज्ड साइकिल है। और आप जानते होंगे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स के कि डेल्टा क्यू जो होगा डेल्टा डब्ल्यू होगा, डेल्टा डब्ल्यू होगा। अब यहाँ पे ध्यान देना है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या कि ये जो है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कंप्रेशन में जहाँ पे आपको कंप्रेशन दिखा रहा है, दिखाई दे रहा है कि कंप्रेशन में जो आपको वर्क होगा, ये वर्क किसके द्वारा दिया जा रहा है, तो टरबाइन के द्वारा दिया जा रहा है। ध्यान दीजिएगा, पहले हम लोग क्या करते हैं कि कोई input motor, input electricity provide करके जब रन कर जाता है तो रन करने के बाद इसको बंद कर करके हम लोग सेम ये जो टरबाइन है ना, टरबाइन से ही ये मोटर को, ए, सॉरी कंप्रेसर को चलाते हैं। तो यहाँ पे डब, डेल्टा डब्ल्यू जो हो जाएगा, क्या हो जाएगा, W of turbine minus W of compressor, delta Q हो जाएगा। क्यू इनपुट हम दे रहे हैं, क्यू वन मान लीजिए, ये क्यू वन मान लेते हैं और क्यू टू रिजेक्ट हो रहा है तो Q one minus Q two ये बराबर होगा। और आपको पता है कि इफिशियंसी क्या होता है, इफिशियंसी जो होता है work net divided Q one heat supplied, कितना वर्क आउटपुट आया और कितना हीट सप्लाई किया, यही इफिशियंसी होता है। अब हम देखिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, इतना तक आई थिंक समझ में आप लोग को आया होगा। आप सोचिए ये जो वर्क नेट है बाबू, ये वर्क नेट जो है वर्क नेट जो है W T minus W C है, work turbine minus work done by work done on the compressor, ठीक है। अब बताओ कि अगर हमको वर्क नेट को बढ़ाना है, इसको हमको बढ़ाना चाहते हैं, या तो हम वर्क टरबाइन को बढ़ा दें, टरबाइन के वर्क को बढ़ा दें, या तो हम कंप्रेसर को वर्क को कम कर दें। इतना समझ में आ रहा है? अगर हमको वर्क नेट को बढ़ाना है, एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए दो, दो चीज करना होगा, या तो हमको वर्क नेट को बढ़ाना होगा या तो हमको हीट को कम करना पड़ेगा, तभी नहीं एफिशिएंसी बढ़ेगा। क्यों कम होगा तो भागा देंगे तो ज्यादा आएगा। तो दो चीज है। अब यही दोनों चीज पे आपको रीजनरेटिव intercooling और regeneration बेस्ड है। यही कंसेप्ट है कि हमको क्या करना, वर्क नेट को बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे और क्यू हीट को कम करने के लिए क्या करेंगे। अब फिगर से समझिए, यहाँ पे क्या हुआ कि कंप्रेस एयर जो जा रहा है, कंप्रेस एयर जा रहा है, कंप्रेस एयर जाने के बाद हम लोग को यहाँ पे हीट दे रहे हैं। अब ऐसा हुआ कि जो ये वाला यहाँ से हीट रिजेक्ट हो रहा था, अगर यही हीट रिजेक्ट को पहले जो यहाँ से जो कंप्रेसर के साथ जो एयर आ रहा है, इसको हम पहले यहाँ पे हीट कर देते, ये कंप्रेस एयर यहाँ से हीट एक्सचेंजर के थ्रू यहाँ पे हीट कर देते, और ये हीट करने के बाद यहाँ से जो ये यहाँ से जो निकलता कंप्रेस्ड एयर विथ हीटेड वो यहाँ पे भेजते। तो इस केस में आपको हीट इनपुट क्या होता, कम देना पड़ता। समझ रहे हैं बात को? अगर ये देखिए, ये यहाँ से एक्सपेंशन होने के बाद ऐसे बहुत सारा जो हीट जो बचा रह जाता है, आपको पता होगा कि जो हीट एनर्जी है जो ना, कभी कंप्लीटली वर्क में नहीं कन्वर्ट कर सकते हैं। समझ रहे हैं बात को? लो ग्रेड एनर्जी होता है ना। तो यहाँ पे ये इस, इसका हीट को हम यूज कर दिए क्या, कंप्रेस एयर को हीट करने के लिए। अब इसका जो टेम्परेचर मान लिया पहले दस डिग्री था, सपोज that दस डिग्री से ज़्यादा हुआ, मान लिया जाए कि पच्चीस या पचास डिग्री था, अब जब इसके साथ हीट किया तो सौ डिग्री हो गया, सौ डिग्री टेम्परेचर हो गया। अब इसको पचास डिग्री तो पहले ही बढ़ गया ना, तो अब इसको सौ से हमको पाँच सौ पहुंचाना है, तो यहाँ पे तो हमको हीट कम देना पड़ेगा। जब हीट कम देना पड़ेगा तो हमको क्या हो जाएगा, एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। तो ये यही होता है regeneration. आगे हम जो चर्चा करेंगे, I think ये समझ में होगा। दूसरा क्या है कि आपको वर्क टरबाइन को बढ़ाना होगा। अब वर्क टरबाइन को बढ़ाने के लिए क्या करना होगा, अब ध्यान दीजिए। अगर हमको वर्क टरबाइन को बढ़ाना है, वर्क डन बाय टरबाइन हमको बढ़ाना है, तो आपको पता होगा कि अगर ये यहाँ पे निकला, निकलने के बाद हम ऐसा करते इसको फिर से रीहीट करते, और रीहीट करने के बाद फिर इसको अलग एक अलग टरबाइन लगा करके उसको एक्सपेंस करवाते, एक्सपेंड करवाते, तो वर्क नेट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। मैं आगे की स्लाइड में बताता हूँ, देखिए कैसे बढ़ता है। इतना I think समझ में आ रहा होगा। अब आते हैं, ये जो आपका जो है रीहीटर है, reheating प्रोसेस।
मैंने क्या बोला कि हमको वर्क नेट जो है या वर्क आउटपुट जो है W T minus W C है। हमको अगर वर्क नेट को इंक्रीज करना है तो वर्क बाई टरबाइन जो होगा हमको इंक्रीज करना पड़ेगा। अब यहाँ से ध्यान दीजिए, इसमें क्या होता है कि ये मेरा कंप्रेसर हुआ, यहाँ से एयर गया, ये कंप्रेस होकर के फर्स्ट कंबसन चैम्बर में गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, हीट ऐड हुआ, क्यू वन क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ से जो निकला ये हाई प्रेशर टरबाइन है, ये आपको एचपी टरबाइन है। हाई प्रेशर टरबाइन में गया, जहाँ पे प्रेशर ड्रॉप हुआ, प्रेशर ड्रॉप हुआ प्लस टेम्परेचर इसको डाउन होगा। अब ये जो निकलेगा यहाँ से, अब इसको निकाल करके फिर से इसको हम लोग रीहीटिंग कर रहे हैं। अब यहाँ से रीहीटिंग करने के बाद फिर से हम अल, अलग जो लो प्रेशर टरबाइन है इसमें हम इसको भेज रहे हैं। अब लो प्रेशर टरबाइन में जाने के बाद फिर यहाँ से जो निकलेगा ये इंटरकूलर या कूलिंग से निकाल, कूलर में यूज करके इसका टेम्परेचर को डिक्रीज करके फिर से हम कंप्रेसर में भेज देंगे। अब इसका जब हम डायग्राम बनाना चाहें तो देखिए one to two, one to two में क्या हुआ, इसेंट्रोपिक हो गया, इतना समझ में आ रहा होगा। अब यहाँ पे कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन हो गया, जब कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन हो गया तो ये यहाँ से यहाँ तक बढ़ गया, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि यहाँ से जब ये निकला तो फिर से यहाँ से यहाँ तक इसका वर्क किया होगा, ये मेरा एक वर्क हो गया, वर्क डन बाई टरबाइन, ठीक है। और फिर हम जब ये कुछ प्रेशर पे फिर हम इसको हीट किया कंबसन चैम्बर में, यहाँ पे मान लिया कि हम क्यू टू दिए, अब जब क्यू टू देंगे तो फिर ये हीट करके यहाँ तक पहुंचाए, ठीक है। फिर यहाँ से लो प्रेशर टरबाइन में आया, और फिर यहाँ से प्रेशर ड्रॉप हुआ, और यहाँ से फिर आपको जो कूलर के थ्रू हमने इसको कम करा, ये कर दिए, इसका टेम्परेचर को डिक्रीज करके फिर से हम कंप्रेसर में भेज दिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए बाबू, अगर एक ही टरबाइन होता, अगर सिर्फ ये होता तो ये वाला वर्क यहाँ पे होता, इतना होता, ठीक है। लेकिन अगर हम दो टरबाइन दे रहे हैं, दो टरबाइन आ गया तो ध्यान दो, दो टरबाइन आ गया तो दो टरबाइन में क्या होगा, एक वर्क ये वाला और एक वर्क ये वाला। अगर ये वाला और इसको इसको आप जोड़ेंगे तो इससे ज्यादा होगा कि नहीं, इतना तो समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे जो वर्क बाई टरबाइन हो गया वो तो इंक्रीज हो गया, समझ में आ रहा है, वर्क बाई टरबाइन इंक्रीज हो रहा है। लेकिन अब यहाँ पे और ध्यान दीजिए, work done by turbine increase हो रहा है, वर्क डन बाई टरबाइन क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। अब बताइए कि इस केस में, इस केस में वर्क डन बाई कंप्रेसर पे कुछ असर पड़ा, यहाँ पे हम कुछ कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, तो डब्ल्यू सी तो आपको कांस्टेंट आ गया।
डब्ल्यू सी तो सेम रह गया, जो सिंपल पहले रहते तो वैसे ही सेम रह गया, तो आपको ये बढ़ गया और ये सेम रह गया, तो डब्ल्यू आउटपुट क्या हो गया, बढ़ गया। मतलब ये हुआ कि रीहीटिंग का मतलब हो गया कि हमको वर्क आउटपुट बढ़ाना है। रीहीटिंग का मतलब क्या, रीहीटिंग का मतलब कि वर्क आउटपुट बढ़ाना है। अब बात आता है क्या एफिशिएंसी बढ़ेगा सर कि नहीं बढ़ेगा। अब ध्यान दीजिए, इफिशियंसी जैसे मैंने बताया कि इफिशियंसी एक सिर्फ वर्क आउटपुट पर डिपेंड नहीं कर रहा है, हीट एडिशन पे भी डिपेंड कर रहा है, हीट एडिशन पे डिपेंड कर रहा है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे जब ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पे जो हम हीट एडिशन जो कर रहे हैं दो बार कर रहे हैं, एक बार यहाँ भी कर रहे हैं Q1, एक बार यहाँ भी कर रहे हैं Q2। मतलब यहाँ जो Q जो मेन हो गया, Q जो हो गया Q1 plus Q2, मतलब हीट एडिशन बढ़ गया, हीट एडिशन बढ़ रहा है, इंक्रीजेज। ठीक है, बात करें हीट रिजेक्शन का, अगर ये सोचो अगर ये सिंपल एक टरबाइन होता तो ये यहाँ पे आता, तो ये हीट रिजेक्शन सिर्फ यहाँ तक ही होता, लेकिन अब इसको हीट रिजेक्शन कहाँ से कहाँ तक करना पड़ रहा है, यहाँ से यहाँ तक हो रहा है, तो हीट रिजेक्शन भी बढ़ गए, हीट रिजेक्शन भी बढ़ गए। जब हीट रिजेक्शन बढ़ गए तो आपको क्या लगता है एफिशिएंसी बढ़ेगा या घटेगा? आप ध्यान दीजिए, मेरा Q1 जो मेन था, जो टोटल हीट दे रहे हैं, ये मेरा इंक्रीज कर रहा है, लेकिन वर्क आउटपुट भी इंक्रीज कर रहा है, दोनों इंक्रीज कर रहा है, तो क्या एफिशिएंसी बढ़ेगा या घटेगा? ध्यान दीजिए कि Q जो है हीट एनर्जी है, Q जो है हीट एनर्जी है, और हीट एनर्जी जो है फुल्ली वर्क में कन्वर्ट नहीं होगा, ये आपको पता है। हीट रिएक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, बहुत ज़्यादा बढ़ गया मतलब क्या कि बहुत कम वर्क आउटपुट यहाँ पे मिला होगा। इससे तो वर्क आउटपुट बढ़ेगा लेकिन उतना भी ज़्यादा नहीं बढ़ेगा कि इसका एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेगा। जब इसको कैलकुलेशन करोगे, कैलकुलेट करके लाओगे, डब्ल्यू टी फाइव माइनस उतना कैलकुलेशन नहीं बताऊंगा, वीडियो लंबा चला जाएगा, बस आप कंसेप्ट दे रहा हूँ कि कंसेप्ट से इजी क्वेश्चन आपको सोल्व हो जाए, जो आपको न्यूमेरिकल में, न्यूमेरिकल तो इसे देंगे नहीं क्योंकि फोरमैन का एग्जाम है या S S C J E, R R B J E, सब में ये नहीं देंगे। गेट वगैरह एग्जाम में आपको इससे क्वेश्चन दे सकते हैं, लेकिन उसमें भी regeneration reheating साइकिल से बड़ा क्वेश्चन नहीं देते हैं। आप ध्यान दीजिए, तो Q1 क्या हो गया, Q1 जितना बढ़ेगा उतने वर्क आउटपुट बढ़ेगा, नहीं बढ़ेगा, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इफिशियंसी जो होगा डिक्रीज होगा, इफिशियंसी जो होगा डिक्रीज हो गया। अब इससे आपको क्या क्या इसमें सीख मिला, अब इसको हम यहाँ पे समराइज कर देते हैं, क्या क्या सीख मिला। रीहीटिंग का मतलब क्या, वर्क इनपुट वर्क आउटपुट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। रीहीटिंग किसके लिए कर रहे हैं, टरबाइन के लिए कर रहे हैं, तो टरबाइन के लिए कर रहे हैं तो पहली बात क्या, work done by turbine increase कर गया। दूसरा पॉइंट क्या हो गया, work done on the compressor same रह गया, कहे कि इसमें तुम कुछ कर ही नहीं रहे हैं। तीसरा पॉइंट क्या हो गया, हीट एडिशन इंक्रीज हो गया।
चौथा पॉइंट क्या हो जाएगा, हीट रिजेक्शन इंक्रीज कर गया, इंक्रीज हो गया, ये इंक्रीज हो गया। पांचवा पॉइंट क्या हो गया कि आपको जो वर्क आउटपुट जो है, वर्क आउटपुट मतलब क्या, W T minus W C, ये भी इंक्रीज कर गया, क्योंकि डब्ल्यू तो बढ़ गया, डब्ल्यू सी सेम रह गया, तो घटेगा तो फिर भी बढ़ा। अब बात आता है एफिशिएंसी का, तो एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, घट गया। एफिशिएंसी क्या हो गया, घट गया। अगर सिर्फ रीहीटिंग प्रोसेस करते हैं तो एफिशिएंसी घटेगा, वर्क आउटपुट बढ़ेगा। ये दो चीज आपको दिमाग में रखना चाहिए। आई थिंक अब समझ में आया होगा कि क्यों हो रहा है। चलिए अगला बात करते हैं इंटरकूलिंग का। इंटरकूलिंग का मतलब क्या हुआ, ध्यान दीजिए। इंटरकूलिंग का मतलब क्या हुआ कि जो हम टरबाइन के साथ, टरबाइन के साथ हीटिंग कर करके वर्क आउटपुट बढ़ा रहे थे, मैंने क्या बोला कि वर्क नेट जो होता है W T minus W C होता है। मैंने एक बार क्या हुआ, वर्क डन बाई टरबाइन को बढ़ा दिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ कि work done on the compressor घटा देते हैं। कैसे घटाएंगे, आपको पता होगा कि कंप्रेसर जो होता है, कंप्रेसर जो होता है स्टेडी फ्लो डिवाइस है, स्टेडी फ्लो डिवाइस। इसका मतलब क्या हुआ मैं समझा रहा हूँ। कंप्रेसर का जब आप इसका पीवी डायग्राम बनाते होंगे तो इसमें आपको तीन प्रोसेस को दिखाता होगा, तीन प्रोसेस को आपको एक दिखाता होगा क्या, एडियाबैटिक, एस बराबर एस बराबर सी मतलब एसेंट्रोपिक। दूसरा दिखाता होगा पॉलीट्रॉपिक कंप्रेसर में, पॉलीट्रॉपिक एन बराबर मतलब आपको यहाँ एन हो जाएगा। एक होता होता है आइसोथर्मल पीवी कांस्टेंट। अब इसमें आप जानते होंगे ये सब क्या है, वर्क डन है। ये प्रोसेस में आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा वर्क जो होता है कंप्रेसर में, आपको अगर कोई प्रोसेस एडियाबैटिक है, देखो एडियाबैटिक मतलब क्या, एरिया पूरा ही कवर करेगा ना, तो एरिया जब पूरा करेगा तो वर्क डन तो बढ़ गया, तो एडियाबैटिक में वर्क ज़्यादा होगा, पॉलीट्रॉपिक में उससे कम होगा और आइसोथर्मल में उससे कम होगा। तो यही रीजन आपको बताया गया होगा कि अगर कंप्रेसर को, कंप्रेसर को स्टेज में पढ़ा होगा, स्टेज और कंप्रेसर, स्टेज बाय स्टेज इसको अगर हम कूलिंग हीटिंग कूलिंग हीटिंग करते हैं तो हम लोग आइसोथर्मल प्रोसेस को अचीव कर सकते हैं, जो हमको मिनिमम वर्क देना होगा। यहाँ पे भी वही है। ये मेरा क्या है, ये मेरा लो प्रेशर कंप्रेसर है, ये लो प्रेशर कंप्रेसर है, ठीक है। ये मेरा हाई प्रेशर कंप्रेसर है। यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या हो रहा है।
यहाँ से जो गया इसको कंप्रेस करने के बाद जो निकला इसको हम लोग कूलिंग करते हैं, इंटरकूलर में ये कूल कर दिए। अच्छा, ये कूल करने से क्या होगा आप समझिए। जब इसको आप गैस को या एयर को या गैस को आप इसको कंप्रेस करेंगे तो मॉलिक्यूल जो होगा नज़दीक में आएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा। टेम्परेचर जब यहाँ से निकलेगा जैसा ही तो टेम्परेचर बढ़ने के चलते तो एक्सपेंशन होगा, इसके अंदर तो मॉलिक्यूल एक्सपेंशन होने लगा। अब इसको हम लोग क्या कर देंगे, कूलिंग कर देंगे। जब इसको आप कूलिंग करोगे तो ये वाला मॉलिक्यूल जो होगा सब आपस में नज़दीक आने लगेगा, नज़दीक आने लगेगा। नज़दीक आने लगा मतलब क्या कि ये जो इसका जो स्पेसिफिक वॉल्यूम हो गया, स्पेसिफिक वॉल्यूम जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा। स्पेसिफिक वॉल्यूम घट रहा है, घट जाएगा क्यों? क्योंकि इसका वॉल्यूम घट रहा है। जब स्पेसिफिक वॉल्यूम घट गया तो आपको पता होगा कि जब इसको हम कंप्रेस करेंगे तो इसको और नज़दीक कंप्रेस करने के लिए इसमें वर्क ज़्यादा देना पड़ेगा, कम देना पड़ेगा बाबू, कम देना पड़ेगा। इतना समझ में आ रहा है? डब्ल्यू सी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। आपको अगर फार्मूला याद होगा तो फार्मूला से आप, आप देख सकते हैं कि एन बट्टा एन माइनस वन पॉलीट्रॉपिक में होता था, P one V one P two by P one to N minus one by N minus one, ये होता था फार्मूला में। अब आपको वी वन घट रहा है, ये वॉल्यूम जो हो रहा है इसका स्पेसिफिक वॉल्यूम ये जब घट रहा है तो इसका वर्क क्या हो जाएगा, घट जाएगा। इतना समझ में आ रहा है फार्मूला से भी, और ऐसे कंसेप्ट से भी आपको समझ में आ रहा होगा कि सब एक साथ मॉलिक्यूल आ गया तो इस पर तो हमको कम कंप्रेशन करना होगा इसको और कंप्रेस करने के लिए। अब ये हो गया, इतना समझ में आ गया। जब ये डब्ल्यू सी कम गया, ये डब्ल्यू सी कम गया तो आपको क्या हो गया, यहाँ पे ध्यान दीजिए, डब्ल्यू सी कमने से, डब्ल्यू सी कमने से आप यहाँ पे डब्ल्यू नेट था W T minus W C, ये मेरा कम गया। अच्छा ये बताइए कि यहाँ पे जब ये कंप्रेसर हो गया, फिर से हम इसको हीटिंग करेंगे, फिर से ये टरबाइन में जाएगा, टरबाइन एक ही है, टरबाइन के वर्क पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसका जो टेम्परेचर मिलना चाहिए वो टेम्परेचर मिल रहा है। तो ये आपको वर्क डन बाई टरबाइन जो हो जाएगा सेम रह गया, तो ये आपको वर्क नेट क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, डब्ल्यू सी कम गया। अभी इस केस में कौन कौन सा पॉइंट हो गया, वर्क आउटपुट तो बढ़ गया, वर्क आउटपुट बढ़ गया, वर्क डन बाई टरबाइन बढ़ गया, sorry work done by turbine तो कांस्टेंट आ गया ना, कांस्टेंट हो गया, वर्क डन बाई कंप्रेसर जो हो गया बढ़ गया, ठीक है। लेकिन अब बात ये, बात आती है वही इफिशियंसी की, क्या सर इफिशियंसी क्या होगा, बात ही आती है। तो W net by Q one, आप बताइए यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ये मेरा था फर्स्ट, कंप्रेस किए, फिर से कूल किए, फिर से कंप्रेस किए, और अब क्या हुआ कि अगर हमको एक ही स्टेज टरबाइन रहता तो ये वाला यहाँ से यहाँ तक चला जाता, सीधा जाता, मतलब इसको हीट करने के लिए हमको सिर्फ इतना ही हीट की जरूरत होता है, हीट रिट्रीशन।
समझ रहे बात को? हमको हीट कितना ही जरूरत पड़ता, लेकिन अब आपको कितना जरूरत पड़ रहा है बाबू? अब आपको पड़ रहा है जरूरत, पहले कितना पड़ रहा था, पहले पड़ रहा था यहाँ से यहाँ तक, लेकिन अब इसके साथ ये वाला भी जो पोर्शन जो होगा, ये वाला पोर्शन, ये पोर्शन भी ऐड हो गया, मतलब हमको हीट एडिशन जो हो गया एक्स्ट्रा देना पड़ा, हीट एडिशन इंक्रीज कर गया, हीट एडिशन इंक्रीज कर जाएगा। फिर मैं बोलूँगा, बोल रहा हूँ कि हीट, हीट एडिशन इंक्रीज कर रहा मतलब क्या कि पूरा का पूरा हीट तो कन्वर्ट नहीं हुआ होगा, तो इसका मतलब यहाँ पे इफिशियंसी जो होगा वो डिक्रीज कर जाएगा। तो रीहीटिंग में समझ में आया होगा, रीहीटिंग हो या फिर इंटरकूलिंग हो, इफिशियंसी डिक्रीज करेगा, इफिशियंसी डिक्रीज करेगा, लेकिन वर्क आउटपुट क्या हो जाएगा, वर्क आउटपुट क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे सिर्फ एक, एक जगह डब्ल्यू सी कम कर रहे हैं, एक जगह डब्ल्यू टी बढ़ा रहे हैं, तो वर्क आउटपुट तो बढ़ रहा है लेकिन इफिशियंसी हीट एडिशन के चलते घट जा रहा है। इतना आई थिंक समझ में आया होगा। अब चलते हैं regeneration पे। देखिए ये जो साइकिल है regeneration है, जैसा मैंने बताया था कि एफिशिएंसी को अगर मेन बढ़ाना है तो आपको डब्ल्यू नेट बढ़े या घटे, आप बढ़े कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको हीट एडिशन को घटाना होगा। अब हीट एडिशन को घटाने के लिए मैं पहले पहला वीडियो में बताया कि अब यहाँ से जैसे देखो, मान लिया जैसे यहाँ से एयर गया, कंप्रेस किया, कंप्रेस करने के बाद शुरुआत में इसके साथ गया, कंबसन चैम्बर में गया, कंबसन चैम्बर में जाने के बाद ये जो टरबाइन से जो निकल रहा है, ये जो टरबाइन से जो निकलेगा फ्लू गैस जो बहुत हॉटेड होगा, ये कहाँ जाएगा, ये जाएगा आपको कंबसन चैम्बर में। ये कंबसन चैम्बर एक यहाँ भी हो गई हीट एक्सचेंजर में, इसको रीजनरेटर के नाम से भी जाना जाता है, हीट एक्सचेंजर है। तो इसमें जो हीट इसके द्वारा जो फ्लू गैस के द्वारा रहेगा, ये कंप्रेस्ड एयर को मिल जाएगा। जब ये कंप्रेस्ड एयर को ये मिलेगा तो इसका टेम्परेचर बढ़ गया, और ये टेम्परेचर बढ़ गया तो यहाँ पे हमको क्यू जो देना पड़ेगा वो कम देना पड़ेगा। जब क्यू कम देना पड़ेगा तो आपको टरबाइन में, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, अब regeneration जब हुआ, regeneration हुआ तो क्या वर्क डन बाय टरबाइन बढ़ा? जी नहीं। क्यों? इस पे तो कुछ इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा, जितना टेम्परेचर यहाँ पे आना चाहिए था, हम तो सिर्फ इसका टेम्परेचर अथी कर रहे हैं ना, तो वर्क बाय टरबाइन सेम रह गया। क्या इस पे कोई फर्क पड़ा कंप्रेसर पे? तो बोलिएगा कि नहीं सर, इस पे भी नहीं पड़ा, क्योंकि यहाँ पे तो हम कुछ किए नहीं, तो ये भी सेम रह गया। तो ये बताइए कि डब्ल्यू नेट क्या हो जाएगा, वर्क आउटपुट भी क्या रह जाएगा, सेम रह गया। क्यू हीट एडिशन क्या हो जाएगा, हीट एडिशन कम गया।
हीट एडिशन कम गया, इफिशियंसी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अब इफेक्टिवनेस आपको पता होगा कि इफेक्टिवनेस होता है इसका कितना ज़्यादा ये हीट इसमें जा रहा है, कितना ज़्यादा इसको दे पा रहा है, वो इफेक्टिवनेस दिखाता है। ये चीज़ हम डिस्कस नहीं करेंगे, ये आप पढ़ लीजिएगा, हम आपको कंसेप्ट खाली यहाँ पे क्लियर करने आए हैं। तो ये ये टी टी एस डायग्राम है, टी एस डायग्राम यहाँ से देख सकते हैं, और कुछ नहीं है। अगर टी एस डायग्राम से भी आप देखना चाहें तो आप देखिएगा कि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हम किसके द्वारा ऐड कर दिए, यहाँ से यहाँ तक जो ऐड हो गया वो आपको रीजनरेटर के द्वारा हो गया, हमको सिर्फ एडिशन यही हीट करना पड़ा। जब यही हीट ऐड करना पड़ा तो आपको ये एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। तो इतना समझ में आ गया होगा कि अगर regeneration होगा तो एफिशिएंसी बढ़ेगा, लेकिन वर्क आउटपुट पे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम कंप्रेसर टरबाइन में कुछ तो कर ही नहीं रहे हैं। उसको जितना इसको मिलना चाहिए कंप्रेसर के लिए उतना तो हमको देना ही पड़ रहा है, टरबाइन के लिए उतना ही देना पड़ रहा है। अब आती है कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन देखिए क्या किया, कॉम्बिनेशन आपको इजी, हाँ इजी वे में आपको याद करना है, समझना है। देखिए कैसे होगा। कॉम्बिनेशन की बात करें, अगर आपको पहला कह दे कि री हीट और regeneration करें, फर्स्ट रीहीट प्लस regeneration, तो मैंने आपको बताया था कि री हीट से क्या हो जाएगा, री हीट से आपको बताया कि वर्क आउटपुट बढ़ गया, work output work output increase करेगा। regeneration से क्या करेगा, regeneration से एफिशिएंसी इंक्रीज कर जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्यू को यहाँ पे कम कर रहे हैं और यहाँ पे रीहीट में क्या कर रहे हैं, वर्क डन बाई टर्बाइन को बढ़ा दे रहे हैं। तो वर्क डन बाई टर्बाइन बढ़ गया तो work efficiency W net divided Q, ये कम भी हो रहा है, ये बढ़ भी रहा है, तो एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। तो अगर प्लस रीहीट प्लस regeneration है तो आपको दो चीज पूछता है कि work output thermal work output क्या होगा, तो वर्क आउटपुट इंक्रीज करेगा, और आपको बोलता है थर्मल इफिशियंसी क्या होगा, तो थर्मल इफिशियंसी भी इंक्रीज करेगी। इतना समझ में आया होगा। फर्स्ट इसको डायग्राम से भी बना कर देखेंगे तो आप डायग्राम जब बनाइएगा टीएस डायग्राम तो उससे भी आपको समझ में आ जाएगा ये हो रहा है, एक इजी वे में आपको समझा दे रहा हूँ। दूसरा क्या है, पहला हो गया री हीट प्लस regeneration, दूसरा हम कह रहे हैं कि इंटरकूलिंग प्लस regeneration करें, इंटरकूलिंग प्लस regeneration करें। अब यहाँ पे बताइएगा बाबू कि इंटरकूलिंग से मैंने बताया था क्या डब्ल्यू सी घटा दे रहे हैं और regeneration से क्या हो जाएगा, क्यू वन घट रहा है, तो डब्ल्यू सी घटे से क्या हो जाएगा, नेट वर्क आउटपुट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और क्यू कम होने से क्या होगा, एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। तो ये दोनों केस में भी वर्क आउटपुट बढ़ेगा, एफिशिएंसी बढ़ेगा। तीसरा पॉइंट देखिए, तीसरा पॉइंट क्या हो जाएगा, इंटरकूलिंग regeneration कर दिए। अब हम क्या करते हैं, रीहीट प्लस इंटरकूलिंग कर दें, Reheat plus intercooling. आप देखिए रीहीट का मतलब फिर मैं बताया क्या वर्क बाई टरबाइन बढ़ जाएगा, इंटरकूलिंग का मतलब डब्ल्यू सी बढ़ गया, समझ रहे हैं, W C sorry W C घट जाएगा ना, इंटरकूलिंग मतलब डब्ल्यू सी घट गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा W T minus W C. देखिए वर्क डन बाई जो ये इस पे जितना कंप्रेसर में वर्क देना होगा, जितना टरबाइन प्रोड्यूस करेगा, कंप्रेसर को बहुत कम देना पड़ता है, मिनिमम देना पड़ता है, तो W T minus W C तो बढ़ जाएगा, W T C minus W C बढ़ गया, मतलब वर्क आउटपुट क्या हो गया, बढ़ गया। लेकिन आप ये बताइए क्यू पे कुछ फर्क पड़ा, हम इसको regeneration किए नहीं किए, तो क्यू तो सेम रह गया ना, तो एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, क्यू हीट एडिशन प्लस जितना हीट ऐड होगा हीट रिजेक्शन भी बढ़ेगा। तो मैंने बताया था कि अगर क्यू बढ़ रहा है, क्यू अगर कुछ क्यू पे नहीं किया जा रहा है, क्यू बढ़ भी रहा है, क्योंकि देखो रीहीट करोगे तो क्यू बढ़ेगा, रीहीट करने के लिए हमको क्यू, क्यू देना पड़ेगा ना दो बार, तो जब दो बार देना पड़ेगा तो क्यू तो बढ़ रहा है, तो क्यू बढ़ रहा है इसका मतलब क्या, एफिशिएंसी इस केस में घट जाएगा। तो रीहीट प्लस इंटरकूलिंग में घटेगा, इतना समझ में आया होगा। लेकिन अगर हम बात करेंगे सब एक के साथ कर देते हैं, reheat plus regeneration plus intercooling, इस केस में रीहीट डब्ल्यू टी बढ़ गया, regeneration में क्यू घट गया, इंटर सॉरी हाँ regeneration में क्यू, क्यू घट गया, इंटरकूलिंग में डब्ल्यू सी घट गया, तो सब तो फेवरेबल है, तो एफिशिएंसी बढ़ जाएगा। और क्या क्या बढ़ जाएगा बाबू, वर्क आउटपुट बढ़ गया। तो जो मेन जो रियल लाइफ में एक्सपीरियंस में जो brayton cycle का जो यूज किया जाता है यही यूज किया जाता है, रीहीट, regeneration और इंटरकूलिंग तीनों को एक साथ यूज किया जाता है। आई थिंक अब समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, अगर समझ में आ गया हो तो कमेंट में ज़रूर लिखें। अगर कमेंट में लिखेंगे तो ही हम रैंकिन साइकिल पर आएंगे बाबू, न तो हम इतना मेहनत कर रहे हैं। आप कमेंट में लिखेंगे समझ में आ गया सर, कहीं पर डाउट हो तो पूछिएगा फिर से। रैंकिन साइकिल सेम है, रैंकिन साइकिल सेम है, वहाँ भी जाकर देखेंगे तो वही है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो बच्चे अभी भी हैं वो शेयर कर दें जो देख रहे हैं। इसके लिए बहुत बहुत कृपा होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।